हाय व्हाट्सअप गाइस फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि कोई भी photo के ऊपर आप अपना फेस कैसे सेट कर पाते हो। और साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वाला पहले वाला photo के ऊपर हमने एक दूसरा photo लिया और जिसका फेस इरेज करके हमने इसके ऊपर सेट किया। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको सिंपली डाउनलोड करना PicsArt एप्लीकेशन। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे प्लस वाला एक आइकन दिया, वहाँ पे जाना और कर देना है क्लिक। इसके बाद टॉप राइट साइड में यहाँ पे एक ऑल photo का ऑप्शन है, इसे भी कर देना है क्लिक। फ्रेंड्स यहाँ पे जाके आपको एक photo डाउनलोड कर देना है। ये सारा लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जाना और स्लाइडर को स्लाइड करके थोड़ा सा आपको यहाँ पे एक ऑल photo का एक ऑप्शन रहेगा, वहाँ पे आपको क्लिक करके एक photo ले लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे गैलरी में जाके आप अपना खुद का photo भी ले सकते हो। photo लेने के बाद क्रॉप ऑप्शन में जाइएगा और वहाँ से इस photo को कर देना है कुछ स्टेप से क्रॉप, यानी जो एक्स्ट्रा पार्टीशन आ रहा है वो आपको यहाँ पे इरेज कर देना है। तो यहाँ से क्रॉपिंग टूल की मदद से आप photo को यानी ओनली फेस को ही आपको सेलेक्ट कर देना और इसे कर देना है चेक। फ्रेंड इसके बाद क्या करना आपको यहाँ स्लाइडर को स्लाइड करके यहाँ पे कट आउट वाला एक ऑप्शन है, फिंगर टिप के साथ से आप अपने ऑब्जेक्ट को यानी आप अपने फेस को कुछ स्टेप से सेलेक्ट कर देना है। यानी आपको ये बहुत ही ज़्यादा महीन काम है तो आपको ध्यान से करना पड़ेगा। तो इस स्टेप से आप अपने photo को यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। सेलेक्ट कर देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे टॉप में एक चेक बॉक्स वाला ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक कर देना है। यदि आपका एक्स्ट्रा पार्टीशन यहाँ पे कट चुका है तो उसको फिर से लाने के लिए यहाँ पे पेंसिल टूल की सहायता से फिर से उस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट कर देना है जो आपका यहाँ पे कट चुका है। तो कुछ स्टेप से यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। फ्रेंड्स सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे टॉप में सेव का ऑप्शन दिया, वहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। तो फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद ये देख सकते हो कि photo अच्छी तरीके से यहाँ पे क्रॉप हो चुका है। इसके बाद क्या करना, इरेजर टूल का सहायता से आपको यहाँ पे photo के अंदर जो नीचे का गला है वो आपको यहाँ से फिर से इरेज कर देना कुछ स्टेप से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो photo के अंदर जो एक्स्ट्रा पार्टीशन है यानी जो गले का नीचे का पार्ट है, जो टी शर्ट आपको दिख रहा था वो यहाँ पे कट कर दिया है। तो इसके बाद क्या करना, photo को जो अपना फेस है उसको थोड़ा सा स्ट्रेच कर देना, यहाँ पे सेट कर देना। तो फ्रेंड्स बहुत ही महीन काम है तो ध्यान से कीजिए। इस स्ट्रेच करने के बाद इसको कर देना, फिर से जूम, जूम करने के बाद इसको फिर से सेलेक्ट कर देना। इरेजर टूल के साथ साथ जो एक्स्ट्रा पार्टीशन टी शर्ट के ऊपर आ रहा है उसको आपको यहाँ पे इरेज कर देना है। तो फ्रेंड्स एक पिक्सल परफेक्ट आपका एडिटिंग यहाँ पे हो चुका है। तो फ्रेंड्स इस स्टेप से फिर से जूम करके आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे देख सकते हो photo एक बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पे आपका एडिट हो चुका है और इस टी शर्ट के ऊपर आपका एक photo फ्रेम लग चुका है। इसके बाद क्या करना, आपको यहाँ पे चेक बॉक्स का ऑप्शन है, यहाँ पे जाना और इसे कर देना है सेव। फ्रेंड इसके बाद सेव करने के बाद आपको क्या करना है, आपको थोड़ा बहुत टाइम लगेगा और सेव होने के बाद यहाँ पे एक ऑल ऑप्शन है, इफेक्ट का ऑप्शन, इफेक्ट वाला ऑप्शन पे आपको सिंपली कर देना है क्लिक और यहाँ पे आपका पहले वाला ऑप्शन होगा एच डी आर। तो एच डी आर आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एच डी आर भी फिर से क्लिक करके इसका ब्लरनेस थोड़ा सा आपको कर देना। कम करने के बाद आपको फिर से कर देना है चेक। फ्रेंड इस टाइप से आपका photo एक अच्छे तरीके से आपके बन के रेडी हो चुका है। इसे कर देना सेव। सेव करने के लिए यहाँ पे एरो का ऑप्शन है, photo आपका सेव हो जाएगा। फ्रेंड्स photo editing कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends.